दोनों ही राज्य एक ही स्टेट से बने, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, और काफी सिमिलैरिटीज हैं इन दोनों में। तो इसमें जो सबसे मेन चीज है, आपने बताया ना, अभी चंद्रबाबू नायडू से शुरुआत करते हैं क्योंकि Latest डेवलपमेंट उसी में हुआ है, मैंने वीडियो भी बनाया है इस पे। अमित शाह से मुलाकात की है इन्होंने, और ये लगभग तीन या चार महीने से मुलाकात करने के लिए समय मांग रहे थे, लेकिन अमित शाह आपको पता है कि बहुत ज़्यादा बिजी हैं और अभी मणिपुर गए हुए थे चार दिन के लिए, तो मणिपुर से लौट कर आए, फिर उसके बाद उड़ीसा वाला जो ट्रेन एक्सीडेंट हो गया, उस दिन प्रधानमंत्री ने दिन में एक इमरजेंसी मीटिंग बुला ली, तो उसमें भी अमित शाह मौजूद रहे। तो इनको फिर शाम को आठ बजे का समय मिला और ये शाम को आठ बजे उनसे मिले और ये सारा घटनाक्रम रात में हुआ। अमित शाह का मतलब चार दिन के लिए दिल्ली से बाहर जाना, आप समझते थे कितना बैकलॉग उनका इकट्ठा हो जाता है, तो उसे निपटाया उन्होंने। और इनके तीन एमपी भी इनके साथ थे, जो टीडीपी के एमपीज हैं वहां से, वो भी इनके साथ थे। और इन्होंने समय मांगा हुआ था, वैसे दिन में ये मीटिंग होनी थी, फिर उन्होंने कहा कि रात को आइए और घर पे आइए, तो ये घर पे गए अमित शाह के, और फिर अमित शाह ने जो है फ़ोन करके जेपी नड्डा को भी वहाँ पे बुलवाया, जेपी नड्डा भी आए वहाँ पे। तो इसमें इस तरह की मीटिंग्स के बारे में कभी बताया तो जाता नहीं है कि मीटिंग में क्या हुआ, क्योंकि अभी इसमें कुछ ऐसा कंस्ट्रक्टिव चीज़ें अभी निकल के सामने नहीं आई हैं। लेकिन अभी इसी वीक में आठ, आठ जून को तो अमित शाह की रैली होनी है विशाखापट्टनम में, और दस तारीख को तिरुपति में जेपी नड्डा का प्रोग्राम है। तो चंद्रबाबू नायडू ये चाहते थे कि इन दोनों प्रोग्रामों से पहले कुछ बात कर ली जाए वापसी की, क्योंकि वो NDA में वापसी की कोशिश 2019 का जो चुनाव हारे हैं वो उसी के बाद से कर रहे हैं, लगातार लगातार कोशिशें कर रहे थे। लेकिन चूंकि उन्होंने 2018 से 2019 के बीच में मोदी जी के बारे में और बीजेपी के बारे में इतनी सारी बयानबाजियां कर दी थी कि उनका मुंह नहीं हो रहा था कि किस तरीके से मैं बात शुरू करूं। इस बीच उनके एक दो सांसद भी बीजेपी वालों ने तोड़ दिए राज्यसभा से, वो उसका भी उन्होंने बुरा नहीं माना, क्योंकि वो इस समय घुटनों पे हैं। और जगन मोहन रेड्डी ने उन्हें इतना परेशान किया कि वो रोते हुए विधानसभा से गए थे और कसम खाई थी उन्होंने कि मैं यहाँ पे सीएम बन के ही लौटूंगा। तो वो अपनी कसम पूरा करना चाहते हैं। वैसे तो उनकी इच्छा ये है कि उनका बेटा है उसको वो स्टेब्लिश करेंगे, इस बार कोशिश करेंगे कि उसको मेन लीड में रखा जाए, क्योंकि अब उम्र चंद्रबाबू नायडू की भी बहुत हो चुकी है। तो इस मीटिंग के बारे में यही हुआ है कि उनकी इच्छा ये थी कि कोई ऐसा एश्योरेंस हमें मिल जाए कि हम या तो विशाखापट्टनम वाले कार्यक्रम में हम <clears throat> को पार्टनर बन जाएँ कि उस रैली में हम लोग भी शामिल हो जाएँ, आप लोग भी शामिल हो जाएँ, या फिर जो तिरुपति में नड्डा जी हैं वहाँ पे कुछ घोषणा कर दी जाए। लेकिन ये जो बताया जाता है, मेरी एक सीनियर बीजेपी लीडर से बात हुई, उन्होंने कहा कि अभी 2024 को लेकर किसी से कोई वायदा किया नहीं जा रहा है, क्योंकि बीजेपी का मानना है कि अभी चीजें बहुत बदलनी है, अभी कई स्टेट्स के चुनाव आने हैं और आंध्र प्रदेश की तो बात दूर है, आंध्र प्रदेश का तो अगले साल लोकसभा चुनाव के साथ ही चुनाव होता है असेंबली का, उससे पहले तेलंगाना आना है। तो बीजेपी की प्रायोरिटी फिलहाल तेलंगाना है और तेलंगाना में चंद्रबाबू नायडू बिल्कुल जीरो है, तो उनको अभी साथ लेने का कोई मतलब उठता नहीं है। जगन मोहन रेड्डी जो है वो भी चंद्रबाबू नायडू के सख्त खिलाफ हैं और जगन मोहन रेड्डी की जरूरत बीजेपी को अभी बहुत सख्त है। अभी जो दिल्ली वाला अध्यादेश वाला मामला हुआ है, जो केजरीवाल वाला, वो अध्यादेश के खिलाफ वो राज्यसभा में सब होना है इस बार ड्रामा जिसके लिए केजरीवाल घूम रहे हैं, उसके लिए उन्हें वाईएसआरसीपी की और बीजू जनता दल दोनों की जरूरत पड़ने वाली है, जिनके पास बीस बीस बाईस बाईस सांसद हैं, तो उनको भी बीजेपी नाराज नहीं करना चाहती। हालाँकि बीजेपी को ये भी पता है कि उसका आंध्र प्रदेश में कोई बहुत बड़ा स्टेक कोई दांव पे नहीं लगा हुआ है, बीजेपी वहां पर लगभग ना के बराबर है आंध्र प्रदेश में। तो बीजेपी को फिलहाल जो उनकी प्रायोरिटी है बीजेपी की, वो ये प्रायोरिटी है कि उनके लिए वाईएसआरसीपी जो जगन मोहन रेड्डी हैं वो ज्यादा इस समय महत्वपूर्ण है, चंद्रबाबू नायडू उतने नहीं, क्योंकि आंध्र प्रदेश को जीतने की बीजेपी की अभी कोई ऐसी इच्छा नजर नहीं आती। जैसे उड़ीसा के बारे में बीजेपी कभी कोई अपना सख्त रवैया नहीं अपनाती, या वहाँ के जो नवीन पटनायक हैं चीफ मिनिस्टर, उनके बारे में कोई ऐसी बयानबाजी कभी वो लोग करते नहीं है, उन्हें थोड़ा सा सेफ लेके चलते हैं। तो चंद्रबाबू नायडू कोशिश कर रहे हैं, देखिए उन्हें कुछ आश्वासन तो अभी मिला नहीं है। अब इसके बाद अगर डेवलपमेंट कुछ होगा तो तेलंगाना चुनाव के आसपास अगर कुछ हो जाए तो अलग बात है, वरना फिलहाल संभावनाएं उनकी नजर नहीं आती हैं चंद्रबाबू नायडू जी। लेकिन, लेकिन बीजेपी के साथ ये बहुत लंबे समय रहे, बीजेपी के साथ इनका जो गठजोड़ रहा है, समझ लीजिए आप, ये अटल जी के समय से जुड़े हुए हैं। और ये 2018 में अचानक इन्हें ये हुआ कि इन्हें ऐसा लगा कि नरेंद्र मोदी 2014 में तो तुक्के से बन गए प्राइम मिनिस्टर, तो फिर जब 2019 का लोकसभा चुनाव नजदीक आ रहा था तो इन्हें ऐसा लगने लगा कि यार इस बार तो ये एक बार तो चलो बन गए, दोबारा तो बनेंगे नहीं, मुश्किल है, ये तो तुक्का लग गया इस बार किसी तरीके से। तो इन्होंने 2018 में एक राग अलापना शुरू कर दिया कि आंध्र प्रदेश को स्पेशल स्टेट्स का दर्जा मिलना चाहिए। जैसे नीतीश कुमार कभी-कभी कहने लगते हैं बिहार के बारे में कि इसको स्पेशल स्टेट का आप दर्जा दीजिए, वो इसकी डिमांड करने लगे। एनडीए में ही थे, चीफ मिनिस्टर थे, तो इन्हें लग रहा था कि मेरी बात मान लेंगे, इन्होंने धरना प्रदर्शन तक शुरू कर दिया इस बात को लेकर। और ये मेरे ख्याल में सात या आठ महीने पहले हुआ था, लोकसभा चुनाव से पहले।
क्योंकि तेलंगाना में क्या हुआ कि तेलंगाना में भी चुनाव, लोकसभा चुनाव के साथ ही होते थे, लेकिन जो केसीआर है वहाँ के चीफ मिनिस्टर, उन्होंने छह महीने पहले विधानसभा वहाँ भंग करा दी और उन्होंने 2018 में ही वहाँ का विधानसभा चुनाव करा लिया। तो चंद्रबाबू नायडू को ये लग रहा था कि अगर मैं NDA के साथ रहूँगा तो मुझे इस बार शायद नुकसान हो कि NDA केंद्र में भी हारेगी और अगर मैं उसके साथ रहूँगा तो फिर मैं भी हार जाऊँगा। उन्हें ये लग रहा था कि अगर लोकसभा और इसके चुनाव साथ होंगे और अगर मैं, क्योंकि जगन मोहन रेड्डी को इससे पहले वाले चुनाव में ठीक ठाक सीट मिल गई थी, सरकार तो नहीं बना पाए थे वो, लेकिन वो ठीक ठाक सीट मिल गई थी उन्हें। तो इन्हें ये लग रहा था कि इस बार कांग्रेस की सरकार आएगी केंद्र में तो अगर मैं केंद्र में कांग्रेस के साथ रहूँगा, उसके साथ दिखूँगा तो मुझे इसका फ़ायदा आंध्र प्रदेश में मिलेगा। तो ये 2018 में इन्होंने मोदी जी को भला बुरा कह के, गालियाँ वालियाँ दे के इन्होंने NDA को छोड़ दिया। धरना प्रदर्शन करने लगे, इस तरह की हरकतें करने लगे। और आप यकीन मानिए कि इतनी बुरी हार पिछले 10-15 साल में किसी की भी नहीं होगी जितनी चंद्रबाबू नायडू की हुई। 175 में से एक सौ इक्यावन सीटें जगन मोहन रेड्डी ने जीती। चंद्रबाबू नायडू बिल्कुल साफ़ हो गए, जहाँ वो चीफ मिनिस्टर थे। तो ये चंद्रबाबू नायडू का पीछे कहते हैं ना कि मौका प्रस्त फ्लिप करने से ज़्यादा मैं मौका प्रस्त कहता हूँ ऐसे लोगों को। और पहले तो इन लोगों को ये कहा जाता है कि ये मौसम विज्ञानी है, पहले से भांप लेते हैं क्या होने वाला है, लेकिन इनका उल्टा हुआ। रामविलास पासवान थे, वो तो भांप लिया करते थे किसकी सरकार बनेगी, लेकिन चंद्रबाबू नायडू का उल्टा हो गया, वो तब से परेशान है। सही लग रहा है कि ये बेटे के लिए ही कोशिश करेंगे और मेरे ख्याल में पिछहत्तर अस्सी के करीब तो पहुँच रहे होंगे, ये भी काफ़ी एज हो चुकी है इनकी, उतना एक्टिव भी नहीं अब रह पाते हैं। और साउथ वालों की तो साउथ वालों का तो सबका एक ही रहता है कि किसी भी तरह से अपनी पार्टी को अपनी जो औलादें हैं उनको ट्रांसफ़र करते हैं। केसीआर भी तो यही कोशिश कर रहे हैं इस बार। केसीआर ने जो तेलंगाना में कोशिश शुरू की थी कि मैं केंद्र को सबको एक कर लेते हैं, विपक्षियों को एक करने के लिए वो भागे भागे घूमे थे, तो उनकी, उन्हें ऐसा लगा था कि शायद मुझे पीएम कैंडिडेट बना दिया जाएगा, मैं पीएम बन जाऊँगा, और जो उनका बेटा है केटीआर जो वहाँ के IT minister हैं, उनको मैं यहाँ चीफ मिनिस्टर बना दूँगा। सभी लोग ऐसे ही कर रहे हैं। जगन मोहन रेड्डी के पिताजी सीएम हुआ करते थे, उनके बाद उनके बेटे ने संभाल ली। जगन मोहन रेड्डी आंध्र प्रदेश में बिजी बिज़ी रहते हैं, अपनी छोटी बहन को इन्होंने वहाँ पे लगा दिया है तेलंगाना में, वहाँ पे अपनी पार्टी को खड़ा कर रहे हैं। स्टालिन अपने बेटे को ला चुके हैं, और यहाँ ये, ये कर्नाटक में अभी चुनाव हुए, सब अपने बेटों के लिए, येदियुरप्पा ने अपने बेटे को चुनाव लड़वाया, सब लोगों ने चुनाव लड़वाया, सभी लोग करते हैं। साउथ में तो ये चलता है, वंशवाद साउथ में बहुत ज्यादा हावी है, चलता है। ये बेटे के लिए अभी ज्यादा कर रहे हैं। इनकी इच्छा यही है, जैसे शरद पवार चाह रहे हैं कि भाई एक बार ऐसी पोजीशन में पार्टी आ जाए सरकार बनाने की कि बेटे को मैं सीएम बना दूं तो अच्छा रहता है, जैसे मुलायम सिंह यादव ने बना दिया था अखिलेश को। देखिए कई दफा डिजास्टर्स भी होते हैं इस तरह के डिसीजन। अखिलेश यादव को जीता तो गया, मुलायम सिंह यादव ने चुनाव तो जीता अपने नाम पे, और सीएम बना दिया अखिलेश यादव को, और अखिलेश यादव अगली बार चालीस सीटों पे ही रह गए। उसके बाद अखिलेश यादव अपने दम पे आज तक कोई चुनाव जिता ही नहीं पाए हैं पार्टी को। लोकसभा हार रहे हैं, चौदह की हार गए, सत्रह का चुनाव हार गए, बाईस हार गए, उन्नीस हार गए, लगातार हारे जा रहे हैं, सबके साथ समझौता करके देख लिया। तो ज़रूरी नहीं है कि ये अपने बेटे को बना दें, कोई उसका फ़ायदा ही हो हो सकता है पार्टी खत्म भी हो जाए। देखिए, उनकी, उन्हें थोड़ा सा उनकी जो, क्या कहना चाहिए कि उनके जो आँखें हैं वो खुली हैं अभी, शिरोमणि अकाली दल की। एक तो उन्हें ये लगा था कि कृषि कानूनों के मुद्दे पर जब इन्होंने हरसिमरत कौर बादल ने इस्तीफा दिया था सेंटर से और इन्होंने NDA से एग्जिट किया था तो उस समय इन्हें ऐसा लग रहा था कि किसान आंदोलन की वजह से क्लीन स्वीप होगा यहाँ पे पंजाब में और एडवर्स डिसीज़न आएँगे। तो क्लीन स्वीप तो ज़रूर हुआ, लेकिन उसमें ये खुद क्लीन हो गए। इन्हें ये लग रहा था कि हम अलग हो जाएँगे तो हमें कुछ फ़ायदा हो जाएगा, बीजेपी वाले मर जाएँगे। लेकिन क्लीन स्वीप ऐसा हुआ कि वो झाड़ू लग गई आम आदमी पार्टी की, सबने सबको झाड़ू मार दिया उसने कि हाँ दांव उल्टा पड़ गया। तो उस समय से इनकी आँखें खुली हुई है और इन्होंने एक चीज़ और भी रियलाइज़ किया है कि जो विधानसभा चुनाव के पिछले साल नतीजे आए थे पंजाब के, उसका जब इन्होंने डाटा एनालिसिस किया तो इन्होंने कई जगह ये रियलाइज़ किया कि अगर बीजेपी और हम एक मिलके लड़े होते तो इसकी आधी भी सीटें आम आदमी पार्टी नहीं जीत पाती, आंकड़ों की अगर बात करें। और इस पे अभी जो स्टैंप लगी है वो अभी जो जालंधर का बाईपोल हुआ, जहाँ कांग्रेस के सांसद की डेथ हो गई थी, जो राहुल गांधी की यात्रा में चल रहे थे, उनकी जगह खाली हुई सीट, और यहाँ से इनके रिंकू सिंह जीते हैं जो आम आदमी पार्टी के। देखिए इनके मेरे पास आंकड़े भी हैं, रिंकू सिंह को वहाँ आम आदमी पार्टी को उसमें तीन लाख के करीब वोट मिले, तीन लाख दो हजार दो सौ उन्यासी। कांग्रेस का कैंडिडेट वहाँ सेकंड नंबर पर रहा, दो लाख तिरालीस वोट मिले। और शिरोमणि अकाली दल और बीजेपी दोनों के अगर वोट जोड़ दें तो दो लाख तिरानवे हजार बैठते हैं। यानी कि अगर दोनों साथ लड़े होते तो जीत तो शायद नहीं पाते, थोड़ा रह जाता सात आठ हजार वोट का अंतर अगर इन्हें जोड़ दिया जाए, लेकिन सेकंड नंबर की पोजीशन पे रहते। अब हुआ ये कि शिरोमणि अकाली दल थर्ड नंबर की पार्टी बनी, जो कभी पंजाब में पहले नंबर की पार्टी हुआ करती थी। इस चुनाव से मैसेज ये गया कि ये थर्ड नंबर की पार्टी है। पहली चॉइस आम आदमी पार्टी रखी और दूसरी चॉइस कांग्रेस रखी लोगों ने, और तीसरी चॉइस पे अकाली दल वाले आए। और इस चुनाव में एक बहुत दिलचस्प हुआ कि इस जालंधर का जो बाईपोल हुआ, इसमें नौ विधानसभा क्षेत्र है। इस वाले लोकसभा सीट में जालंधर में नौ विधानसभा सीट हैं, उसमें बीजेपी को शिरोमणि अकाली दल से कई सीटों पर ज्यादा वोट मिले। जितनी भी जो सिटी की सीट थी, जालंधर कैंट की, Jalandhar north, Jalandhar central, Jalandhar west, इन सभी में बीजेपी बहुत बहुत मतों से आगे रही और कई सीटों पे तो आम आदमी पार्टी से भी आगे निकल गई, इतने वोट मिले इसको। तो अब इन्हें यह रियलाइज़ हुआ है कि अगर हम साथ रहते तो बात बन सकती थी। और सबसे बड़ा चैलेंज और भी है, प्रकाश सिंह बादल की डेथ हो गई है अभी हाल ही में, उनकी डेथ हुई, आपको पता ही होगा। प्रकाश सिंह बादल एक बहुत ही सम्मानित नेता पंजाब के थे और आप जानती हैं कि वो कभी फोर्टीज से, आज़ादी के पहले से वो एक्टिव पॉलिटिक्स में थे। वाजपेयी जी के साथ रहे, नरेंद्र मोदी उनके पैर छूते थे जहाँ भी वो मिलते थे, उन्हें बड़ा इज्जत देते थे। और आज भी लोगों का ये मानना था कि सुखबीर सिंह बादल या हरसिमरत कौर बादल के नाम पर वोट नहीं मिलते थे, अकाली दल को वोट मिलते थे बड़े सरदार साहब जो प्रकाश सिंह बादल थे, उनके उनके नाम पर, उनकी रेपुटेशन पे लोग उन्हें मानते थे कि भाई ये किसानों के, खासतौर से क्योंकि किसानों में भी जो पंजाब में सबसे ज्यादा कम्युनिटी है जो जट सिख हैं, वो ज्यादा डोमिनेंट है।
प्रकाश सिंह।
तो उन सब लोगों का ये मानना था कि ये किसानों के सही मायनों में लीडर हैं। तो उनके रहते हुए उनकी अब ये चुनाव पहली बार ये प्रकाश सिंह बादल के बिना कोई चुनाव अब आगे इन्हें फेस करना होगा, लोकसभा का चुनाव जब अगले साल आएगा। तो शिरोमणि अकाली दल ये चाहता है कि किसी तरीके से वापसी करी जाए, वरना इसके अलावा कोई चारा नहीं है उनके पास। अगर वो अकेले लड़ेंगे तो इट मे बी पॉसिबल कि वो तीसरे चौथे नंबर पर ही रह जाए, हो सकता है कि बीजेपी थोड़ा और आगे बढ़ जाए, जो अब तक बीजेपी पीछे रही थी। देखिए बीजेपी के, बीजेपी को वैसे भी इन्होंने कभी यहाँ अपनी प्रायोरिटी पर रखा नहीं है। यही वजह है कि यहाँ बीजेपी में कभी कोई लोकल लीडरशिप डेवलप नहीं हुई। अगर हम आप पूछें, अब मैं आपसे पूछूं कि बीजेपी का कौन सबसे बड़ा नेता है पंजाब में, तो लोग कहेंगे सनी देओल। इससे ज्यादा और किसी को याद ही नहीं आता कि कौन बड़ा लीडर है यहाँ बीजेपी का। अभी दो तीन लोग आए हैं, अब कैप्टन अमरिंदर ने अपनी पार्टी को इसमें मर्ज किया है बीजेपी में, तो उनसे पहले सुनील जाखड़ आ गए थे, ये सारे कांग्रेसी हैं। बीजेपी का अपना कोई खास यहाँ पे आधार है नहीं, और इसका सबसे मेन रीजन यही रहा कि बीजेपी हमेशा यहाँ शेडो में रही। तो शेडो में से बीजेपी बाहर निकलना चाहती है और बीजेपी ये भी देखना चाहती है कि इसका क्या होगा। लेकिन इसमें फर्क है थोड़ी सी परिस्थिति में, क्योंकि अभी जो पिछले साल चुनाव हुआ विधानसभा का, उसमें बीजेपी को इतने अच्छे रिजल्ट्स नहीं मिले विधानसभा में। तो बीजेपी के मन में यह है कि 2024 का चुनाव जीतना है किसी भी तरीके से, और 2024 का चुनाव जीतने के लिए उसे अकाली दल को साथ लेना पड़ सकता है। अकेले अगर वो जाएंगे तो फिर यहाँ हो सकता है कि आम आदमी पार्टी की सीट एक दो और बढ़ जाए, हो सकता है कि कांग्रेस ठीक ठाक काम यहाँ पे कर जाए। तो इसी वजह से बीजेपी को यहाँ पे थोड़ा सा मुझे लगता है चंद्रबाबू नायडू वाली स्थिति यहाँ पे नहीं है। उन्हें मुझे जहां तक मेरा मानना है कि अकाली दल को अगर वो साथ ले लेंगे तो यहाँ उनको फायदा होगा। और इस बार चीजें बदलेंगी। यहाँ पे होता क्या था कि तेरह लोकसभा सीटें हैं यहाँ पे, तो अकाली जो है वो दस सीटों पे लड़ते थे, बीजेपी को तीन देते थे। 2019 में भी ऐसे ही हुआ था। बीजेपी ने तो तीन में से दो जीत ली, ये अपनी दस में से दो जीत पाए। तो बीजेपी अब ये भी क्लेम करेगी कि भाई आपका पिछली बार का प्रदर्शन आप देखो कितना खराब था आपका, और आप विधानसभा चुनाव में बहुत खराब स्थिति में रहे हो। तो हो सकता है बीजेपी ये कहे कि भाई हम इस बार छह सीटों पर लड़ेंगे, क्योंकि बीजेपी से अब कई कंटेंडर और भी बढ़ गए हैं। अभी सुनील जाखड़ भी टिकट मांगेंगे, कैप्टन अमरिंदर को भी लड़ाना होगा। अगर कैप्टन अमरिंदर को पार्टी में लिया है तो उनका कुछ तो फ़ायदा उठाएगी बीजेपी। कैप्टन अमरिंदर की जो पत्नी है वो तो कांग्रेस की सांसद हैं ही परनीत कौर, वो शायद वो भी बीजेपी के टिकट पर लड़ें। तो बीजेपी के पास अब कुछ फेसेस आ गए हैं कि वो दावा करे कि अब उसे ऐसा नहीं है कि विनोद खन्ना की डेथ होगी तो गुरदासपुर में किसे लड़ाएँ, सनी देओल को लाना पड़ा, कोई था ही नहीं लड़ाने के लिए, किसे लड़ाएँ। तो ऐसी स्थिति में बीजेपी को मुझे लगता है कि अकाली दल को साथ लेकर चलेंगे तो फायदा होगा। और बीजेपी को इतना जरूर करना चाहिए कि इस बार अपना सीटों पर दावा ये रखना चाहिए कि तेरह सीटें हैं तो इस बार सात पे हम लड़ेंगे, छह पे आप लड़ो, एक सीट तो हमें फालतू दो, ये संभव है। इस बार दो स्टेट दो स्टेट में तो उनका प्रयोग सफल रहा है बीजेपी का। वो देखिए बिहार में सबसे बड़ी पार्टी बन गए और महाराष्ट्र में सबसे बड़ी पार्टी बन गए, वरना शिवसेना के साथ रहे, चाहे शिवसेना के कम विधायक थे लेकिन चीफ मिनिस्टर फिर भी शिवसेना का बना वहां पे। पहली बार तो देवेंद्र फडणवीस के रूप में अपना चीफ मिनिस्टर बनवाया था इन्होंने, उससे पहले कहाँ चीफ मिनिस्टर कोई बनता था इनका। तो ये तो हमेशा छोटे भाई की भूमिका में ही रहे हैं। लेकिन यहाँ पे पंजाब वाले, पंजाब में अभी स्थिति ऐसी नजर नहीं आ रही है कि आप यहाँ पे अपने दम पे ही खुद हो जाएं, क्योंकि यहाँ बीजेपी एक, जिसे कहते हैं ना, थोड़ा सा तीसरे या चौथे नंबर की ही पार्टी है अभी भी। अगर मिल जाती है अकाली दल के साथ तो तो फिर वो पहले दूसरे की भी हो जाती है, लेकिन अकेले अभी जो उसका कैडर है वो उस तरह का नहीं है। और ये बात सही है कि बीजेपी ने कई जगह प्रयोग किए हैं और सफलता भी मिली है, कई जगह से सेटबैक भी मिला है। जैसे हरियाणा में हुआ था, हरियाणा में 2014 में खट्टर साहब बन गए चीफ मिनिस्टर, लेकिन जब दोबारा चुनाव हुआ तो बहुमत नहीं आया, छह सीटें कम रह गई। तो फिर वही जो जाटों की पार्टी थी, जो दुष्यंत चौटाला की दस सीटों वाली, उससे समर्थन लेना पड़ा। तो कई जगह ये प्रयोग कामयाब नहीं भी हुए हैं। लेकिन कमोबेश स्थिति यही है कि बीजेपी कोशिश यही कर रही है कि जहां भी कुछ किया जाए अपने दम पर किया जाए। और इसके लिए तो देखिए सबसे ज्यादा जो कैडर होता है, कार्यकर्ता होते हैं गली गली के, वो होना आपका बहुत जरूरी है। उसी के उसी से ये सब चीजें संभव है। और बिहार में भी बहुत बार लोग कहते रहे हैं कि साहब ये जो सुशील मोदी हैं इनकी वजह से वहां कैडर डेवलप नहीं हुआ, लेकिन अभी बिहार में एक बड़ा अच्छा काम किया है सम्राट चौधरी, जो उन्होंने प्रदेश अध्यक्ष बनाए अपने, वो बिल्कुल एक नया चेहरा है और बहुत ही आक्रामक हैं, बहुत अच्छा बोलते हैं। नीतीश कुमार पर लगातार अटैकिंग उनका रवैया रहता है। तो इस तरह के काम किए हैं, जैसे महाराष्ट्र में देवेंद्र फडणवीस को आगे बढ़ाया। देवेंद्र फडणवीस को देखिए, ये इसे आगे बढ़ाने की बात कहेंगे कि आपने अपने जो सीएम थे उसे फोर्स किया कि वो डिप्टी सीएम पर एग्री हो जाए बनने के लिए, तो ये उनको भरोसा ही तो दिलाया होगा कि भाई आपका पार्टी में जो फ्यूचर है वो सुरक्षित है, आप पार्टी के हित में काम करो, पार्टी आपके बारे में सोचेगी। तो उस तरह की पॉलिसी पे चल रही है बीजेपी कई स्टेट्स में।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।